Guys, welcome to Examworriers YouTube channel. Guys, आज मैं आप लोगों के लिए महाजनपद काल का part-3 बताने वाली हूँ। इसमें मैं 15 ऑब्जेक्टिव्स बताऊंगी, जो लूसेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं ये मैं आपको सभी कवर कराने वाली हूँ इस वीडियो में। तो गाइस, आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 1, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? ठीक है, सिकंदर के आक्रमण के समय किसका शासन था ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है Nanda, option B Maurya, option C Shunga, option D इनमें से कोई नहीं। तो फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि नंद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? तो भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य कौन सा था? ऑप्शन ए है Avanti, option B Kashi, option C है गांधार या फिर ऑप्शन नंबर डी है मगध। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी मगध। सर्वाधिक शक्तिशाली नगर कौन सा था? मगध। अगला प्रश्न है थर्ड, निम्नलिखित में से किसी राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? ठीक है, किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? ऑप्शन ए है कपिलवस्तु के शाक्य में, ऑप्शन बी है कुशीनगर के मल्ल में, ऑप्शन सी है वैशाली के लिच्छवी में या फिर ऑप्शन नंबर डी है मगध में। तो गाइस, गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था जहाँ पर नहीं थी वो है ऑप्शन नंबर डी मतलब मगध में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? ठीक है, उग्रसेन यानी कि भयानक सेना का स्वामी किसे कहा जाता था? ऑप्शंस हैं महापद्म नंद को, ऑप्शन सी है घननंद को, ऑप्शन सी शिशुनाग को या फिर ऑप्शन डी है बिंबिसार को। तो फोर्थ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि महापद्म नंद को। क्या कहा जाता था? उग्रसेन या फिर भयानक सेना का स्वामी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, निम्नलिखित में से किसे सेना सेनिया नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? यानी कि सेनिया या फिर नियमित और स्थायी सेना रखने वाला किसको कहा जाता था? ऑप्शन ए है बिंबिसार को, ऑप्शन बी है घननंद को, ऑप्शन सी शिशुनाग या फिर ऑप्शन डी है अजातशत्रु को। तो गाइस फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि बिंबिसार को। बिंबिसार को क्या कहा जाता था? नियमित और स्थायी सेना रखने वाला। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, महापद्म काल में श्रेष्ठियों के संचालक को क्या कहा जाता था? श्रेष्ठियों के संचालक को क्या कहा जाता था? ऑप्शन ए है श्रेष्ठिन, ऑप्शन बी है सेठ, ऑप्शन सी है ग्राम भोजक या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो श्रेष्ठ के संचालक को श्रेष्ठिन कहा जाता था। अगला प्रश्न देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, गृहपति का अर्थ क्या होता है? गृहपति, ठीक है, गृहपति का अर्थ बताना है। ऑप्शन नंबर ए है धनी किसान, ऑप्शन बी है धनी व्यापारी, ऑप्शन सी है धनी व्यक्ति, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सेवेंथ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए धनी किसान, गृहपति। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, सुमेलित कीजिए, सुमेलित करना है। ठीक है, तो गाइस इन सभी के राइट आंसर्स जो हैं इनके सामने ही दिए हुए हैं। फर्स्ट देख लेंगे अष्टकुलक। अष्टकुलक किसको कहा जाता था? परामर्शदायी संस्था को। जो परामर्श यानी कि सलाह वगैरह देते थे उनको क्या कहते थे? अष्टकुलक। फिर सेकंड नंबर देखेंगे महामात्र। महामात्र किसको कहा जाता था? उच्च कोटि के अधिकारी को क्या कहा जाता था? महामात्र। इसको भी आप याद रखिएगा। अगला है थर्ड नंबर वाला बलि साधक। बलि साधक किसको कहा जाता था? किसानों के कर वसूलने वाला अधिकारी। ठीक है, उसके बाद में फोर्थ देखेंगे शुल्काध्यक्ष। शुल्काध्यक्ष किसको कहा जाता था? शुल्क को वसूलने वाला अधिकारी जो रहता था उनको कहा जाता था। अगला प्रश्न देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, मगध के किस प्रारंभिक शासन ने राज्य रोहण के लिए अपने पिता की हत्या कर दी थी? ठीक है, तो अपने पिता की हत्या किसने की थी राज्य रोहण के लिए? ऑप्शन ए है बिंबिसार ने, ऑप्शन बी है अजातशत्रु ने, ऑप्शन सी है उदयन ने, या फिर ऑप्शन डी है नागदशक ने। गाइस जो राइट राइट आंसर है नाइन्थ का वो है ऑप्शन नंबर बी अजातशत्रु। इन्होंने क्या किया था? अपने पिता की हत्या कर दी थी राज्य रोहण के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेंथ, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया? यहाँ पर देखिए विश्व का पहला है इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए है मौर्य, ऑप्शन बी है नंद, ऑप्शन सी है गुप्त, या फिर ऑप्शन डी है लिच्छवी। तो गाइस टेंथ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि लिच्छवी। ठीक है, जो लिच्छवी जो लोग थे इनके द्वारा किया गया था। ठीक है, गणतंत्र वैशाली स्थापित। अगला प्रश्न देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, इसमें क्या करना है? सुमिलित करना है। यहाँ देखिए महाजनपद दिए हुए हैं और यहाँ पर उनकी राजधानी दी हुई है। तो कुरु की राजधानी क्या हुआ करती थी? इंद्रप्रस्थ। ठीक है, कैसे याद रखेंगे? कुरु और इंद्रप्रस्थ। ठीक है, अगला देखेंगे सेकंड का जो है वो है कौन सा है? थर्ड। पांचाल की राजधानी क्या हुआ करती थी? अहिच्छत्र। ठीक है, उसके बाद में है कौशल की राजधानी साकेत और वत्स की राजधानी हुआ करती थी कौशाम्बी। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख उल्लेख करता है? ये क्वेश्चन यूपीएससी में भी आया हुआ था।
ठीक है, तो ऑप्शंस हैं अंगुत्तर निकाय, ऑप्शन बी है निकाय, ऑप्शन सी है दीर्घ निकाय, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो गाइस जो ट्वेल्थ का राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए अंगुत्तर निकाय। ठीक है, सोलह बौद्ध ग्रंथों का उल्लेख करता है ये अंगुत्तर निकाय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। महा मत्स्य महाजनपद बताना है कहाँ पर स्थित था। ऑप्शन ए है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी राजस्थान में, ऑप्शन सी बुंदेलखंड में, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो गाइस थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी राजस्थान में, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से किसी एक नदी को पहले वितस्ता नाम से भी जाना जाता था? ठीक है, कौन सी नदी को वितस्ता नाम से जाना जाता था ये आपको बताना है। वितस्ता मतलब कि प्राचीन नाम है, ठीक है, वितस्ता नदी का नाम है। ऑप्शंस हैं गंगा, झेलम, तुंगभद्रा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वितस्ता किसको जाना जाता था? झेलम। ठीक है गाइस, आप याद रखिएगा झेलम नदी को क्या कहा जाता था? वितस्ता। अगला प्रश्न है question fifteenth, last question, Kashi और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? ठीक है, का, काशी का जो विलय हुआ था वो किसने किया था? तो ऑप्शन ए है बिंबिसार ने, ऑप्शन बी है अजातशत्रु ने, ऑप्शन नंबर सी है ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन नंबर डी है शिशुनाग ने। तो गाइस फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो है नंबर बी अजातशत्रु। ठीक है, इन्होंने क्या किया था? काशी और लिच्छवी का विलय। गाइस जो हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था कल, उसका राइट आंसर आपने बिल्कुल सही दिया था। उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अवंतिका। और जो मैं आज आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूँगी वो है क्वेश्चन, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ऑप्शंस हैं अजातशत्रु द्वारा, कालाशोक द्वारा, उदयन द्वारा या फिर कनिष्क द्वारा। गाइस आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और हाँ, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.